है और इसकी वैल्यू बताई गई है।
मैं यही कहना चाहूँगा कि आप थर्टी जुलाई को हमारी यूट्यूब पर मूवी देखें।
इस मूवी से आपको एक ऐसा मैसेज मिलेगा कि मास्क लगाना इतना ज़रूरी है।
इसमें मेरे को भी छोटा सा रोल करने का मौका मिला।
आप तीस तारीख को ये फिल्म देखें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिव्यू दें अपने।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विष्णु और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel V R story blog में। दोस्तों, हमारे साथ maskmovie की पूरी टीम है जो कि 30 तारीख को सवेरे 11 बजे रिलीज़ हो गई friendsproductionkota के यूट्यूब चैनल पर। हमारे साथ है इस maskmovie के producer Bhanwar ji Rawal, director sir Kaushal ji Rajkishore और रियल कैरेक्टर जो कि आपको पर्दे पर दिखेंगे, इनका नाम है गौरव जी जांगिड़। आप तीनों का स्वागत है। मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ, इस इंटरव्यू का जो हमारा उद्देश्य है, इस maskmovie के जो भी सीक्रेट अंदर के पर्दे पर आने के पहले हम रिलीज़ करना चाहते हैं कि क्या इसका उद्देश्य था, क्यों ये मूवी लाने का प्रयास इन लोगों ने किया और जिस प्रकार से इसकी शूटिंग करके एक बहुत अच्छे तरीके से एक बहुत अच्छा मैसेज लोगों को देने की, देने का जो प्रयास किया है, इसकी पूरी सीक्रेट जानने का प्रयास करेंगे हमारे प्रोड्यूसर सर से, डायरेक्टर सर से और रियल कैरेक्टर जो कि इसमें पर्दे पर बहुत अच्छा किरदार निभाया है। आप जब इसको देखोगे तो आपको पसंद आएगी। आप तीनों का एक बार फिर से स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले मैं कौशल राज किशोर जो कि डायरेक्टर है, आप जानना चाहूँगा कि इस मूवी को जो आपने लिखा है, आप इसके राइटर भी हो, डायरेक्टर के साथ में, क्या उद्देश्य मतलब बनाकर आपने इसको लिखा है?
जिस तरह से मौजूदा हालात चल रहे हैं, मास्क हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो चुका है और वैसे सोशल डिस्टेंसिंग भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए मास्क है और मास्क सभी के लिए बहुत अनिवार्य है।
बिल्कुल।
हमने जब हम किसी को बोलते हैं कि भाई मास्क पहनिए तो लोग एक बार अनसुन सुन के अनसुना कर देते हैं, लेकिन जब आप कई कोई वीडियोस अगर आप देखते हो तो कहीं ना कहीं आप उनसे इंस्पायर होते हो। तो मुझे लगा कि कुछ इस तरह का वीडियो हमें बनाना चाहिए, एक अवेयरनेस लानी चाहिए पब्लिक में, क्योंकि जगह जगह इस तरह के कैंप चल रहे हैं, मास्क पहनिए, मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है, जो मास्क नहीं पहनेगा वो कोरोना फैलाएगा, इस तरह के कई सारे स्लोगन्स हमारे बीच में हैं। तो कहीं ना कहीं हमने ये सोचा कि मास्क जो फिल्म हम बना रहे हैं तो ये समाज में एक अच्छा संदेश देगी, लोगों को जागरूक करेगी और एक अच्छा मैसेज हमने इस एक खूबसूरत फिल्म के माध्यम से हमने इस मैसेज को प्रेजेंट किया है, ताकि लोग इस चीज़ को देखें, समझें और अपने जीवन में ये सारी चीज़ें उतारें कि मास्क उनके लिए बहुत ज़रूरी है। मास्क कोरोना जैसी घातक बीमारी से आपकी रक्षा नहीं करता है, बल्कि ये आपको अनुचित व्यवहार से भी बचाता है। तो कहीं ना कहीं अगर हम आज मार्केट में बिना मास्क के घूमेंगे तो चालान तो बनेगा ही सही, अनुचित व्यवहार का शिकार भी हमें होना पड़ेगा, लोग हमारे पास नहीं बैठेंगे और कहीं ना कहीं वो दूरी बना के रखेंगे। तो हमें जब इन चीज़ों से बचना है तो मास्क का हम हमारे जीवन में बहुत उपयोगी उपयोग है इस समय और हमें मास्क पहनना चाहिए।
डायरेक्टर सर ने बताया कि आज के समय को देखते हुए मास्क की जो वैल्यू है, इस वैल्यू को दिखाकर एक बहुत अच्छा संदेश देने का प्रयास किया है। अब हम बात करते हैं इसके जो रियल कैरेक्टर थे जो कि आपको पर्दे पर दिखेंगे। आपने जो मास्क मूवी में एक बहुत अच्छा कैरेक्टर निभाया है, वो तो रिलीज़ होने के बाद में ही सभी ऑडियंस को पता लगेगा कि किस प्रकार की उनको पसंद आता है, कितना पसंद आता है, कितना वो उसको देखते हैं। तो आपका जो एक्सपीरियंस रहा है इसमें, एक्सपीरियंस के बारे में क्या कहना चाहते हो? क्योंकि दो पार्ट इसमें होंगे, एक तो मास्क लगाने के पहले और मास्क लगाने के बाद में, तो किस प्रकार की फीलिंग, किस प्रकार का अनुभव आपका रहा है?
अ, सबसे पहले तो मैं सभी को नमस्कार कहना चाहूँगा। आपके चैनल को लोग सब्सक्राइब करें, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि इस टीम के साथ मेरा जुड़ना ही मेरा सौभाग्य है। और डायरेक्टर कौशल राज किशोर जी ने जब मुझे पहले ये वाक़या बताया था, ये स्क्रिप्ट मुझे बताई थी कि एक मास्क फिल्म हम बनाएंगे पेंडेमिक सिचुएशन को लेकर, तो सबसे पहले मेरे जहन में यही ख्याल आया कि मैं गवर्नमेंट से रिलेटेड एक प्रोजेक्ट करने वाला हूँ और बहुत ही खूबसूरत प्रोजेक्ट है। इस कंसेप्ट के माध्यम से हम लोगों को ये बताना चाहेंगे कि मास्क आपके लिए कितना ज़रूरी है। और जब सर ने मुझे ये कंटेंट बताया था तो मैं बिलीव नहीं कर सकता कि क्या कंटेंट हो सकता है। मैंने इस फिल्म को बहुत मज़े से किया है और सबका मुझे सपोर्ट रहा है। प्रोड्यूसर हमारे भंवर रावल जी, डायरेक्टर किशोर कौशल राज किशोर जी और हमारी पूरी टीम जिनका पूरा सपोर्ट रहा है। आ, मैं राजन जी का नाम लेना चाहूँगा, सिद्धार्थ जी का नाम लेना चाहूँगा, तन्मय भाई का नाम लेना चाहूँगा, वैभव का नाम लेना चाहूँगा। पूरी जो हमारी फ्रेंड्स प्रोडक्शन टीम है, मैं सबका शुक्रिया करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म के लिए, मुझे मेन कैरेक्टर के लिए चुना। मैंने बखूबी इस कैरेक्टर को निभाया है और मैंने कितना निभाया है ये आप फिल्म देखने के बाद आप वैल्यूएबल कमेंट डिसाइड करेंगे कि मैं लोगों के दिल में कितना उपजाऊँ।
तो हमारे रियल कैरेक्टर जो पर्दे पर देखेंगे, इनका कहना है कि इन्होंने बहुत अच्छे से मेहनत करते हुए जितना इनका बेस्ट था वो देकर किरदार निभाने का प्रयास किया है और पूरा इन्होंने इंजॉय किया है इस काम को। अब बात आती है एक मूवी बनने के लिए एक डायरेक्टर और एक रियल कैरेक्टर के अलावा एक बहुत बड़ी, जो सबसे बड़ी बात होती है वो होती है बजट की। और बजट के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। तो बजट की जो व्यवस्था करते हैं वो होते हैं किसी भी फिल्म में, चाहे वो छोटी फिल्म हो या बड़ी फिल्म हो, वो होते हैं एक प्रोड्यूसर। तो हमारे साथ में इस फिल्म के प्रोड्यूसर भी है भंवर जी रावल, आपका स्वागत है।
नमस्कार सर।
मैं जानना चाहूँगा इसके रियल सीक्रेट के बारे में कि इस मूवी को इनके नेतृत्व में, भैया के नेतृत्व में बहुत अच्छे से बनाने का प्रयास किया है।
जी।
इसके बजट के बारे में आप क्या कहना चाहोगे कि बजट कितना लगा लगभग लगभग?
सबसे पहले तो मैं मेरी पूरी टीम गौरव जांगिड़ जी, कौशल राज किशोर जी और इस मूवी के अंदर जितने भी हैं सभी का स्वागत करता हूँ और आपका चैनल का भी स्वागत करता हूँ। और सभी से ये कहूँगा कि सर का चैनल भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और बजट की बात है तो बजट का मामला बात का था। पहले मेरे जहन में ये बात आई कि हमेशा अभी जो ग्लैमर वाला टाइम है, लोग मूवियाँ बना रहे हैं अलग अलग टाइप की, तो इसमें कहीं मैसेज नहीं होता लास्ट में। तो इस चीज़ को मैं देख के ये सोचा मैंने कि यार कुछ ना कुछ ऐसा मैसेज जाए समाज में। और अभी प्रेजेंट टाइम पे चला था कोरोना टाइम, तो हमारे कौशल राज किशोर जी हम बात कर रहे हैं एक दिन, तो उन्होंने बताया कि सर इस टाइप की अपन मूवी बनाते हैं कि मास्क, कहीं लोग मास्क लगाना भूल जाते हैं। अभी मैंने भी नहीं लगा रहा क्योंकि इंटरव्यू चल रहा है इसलिए। <laughs> तो सर ये है कि इन्होंने बताया और हम दोनों ने डिस्कस किया है और उसके बाद में स्टोरी लिखी कि किस प्रकार से एक आदमी एक दिन अगर मास्क भूल जाता है तो किस प्रकार से उसे दुनिया के मतलब एक भिखारी उससे भीख नहीं माँगता। तो मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें इस फिल्म में आपको दिखेगी कि आदमी किस कैरेक्टर मतलब उसको कितना जलील होना पड़ता है इस केवल एक मास्क के लिए, है ना। ये मास्क कितना ज़रूरी है इस समय पे, ये आपको नहीं आपकी फैमिली को और अभी तो पूरे समाज को भी बचाता है। तो मैं सभी से ये कहूँगा कि ये मास्क आपकी ज़िंदगी है और बजट का मामला है तो बजट सर अच्छे प्रोजेक्ट के लिए कोई बजट का इशू नहीं नहीं होता। इसमें कितना ही बढ़ बड़ा जाए या कितना छोटा जाए इसका इशू नहीं है। Thank you sir.
तो हमारे प्रोड्यूसर सर ने बजट के बारे में सीक्रेट तो बताने का प्रयास नहीं किया, बस इतना बताया कि बहुत मैसेजिंग मूवी है। कोविड की जो दूसरी लहर थी उसमें मास्क का महत्व हमने देखा है, बहुत ज़्यादा उसका महत्व था। अब लास्ट बात मैं डायरेक्टर सर से पूछना चाहूँगा कि आप लास्ट क्या कहना चाहोगे?
मैं यही कहना चाहूँगा कि मास्क जो फिल्म हमने बनाई है ये बहुत ही सभी के लिए बहुत ज़रूरी है और इस फिल्म को देखना बहुत मेरे हिसाब से सभी को देखनी चाहिए, क्योंकि इस फिल्म में हमने एक ऐसे कैरेक्टर को पेश किया है जो कि बिना उस शहर में एक ऐसा कैरेक्टर है जो उसी ने मास्क नहीं लगा रखा उस प्लेनेट में। तो जब वो मास्क बिना मास्क के जब शहर में जाता है तो वहाँ पर किस तरह से लोग उसे बिहेव, लोगों का जो मिसबिहेवियर है वो सामने नज़र आता है और किस तरह से वो लोग रिएक्ट करते हैं। और जब उसे रियलाइज़ होता है कि बिना मास्क के जब मैं शहर में घूम रहा हूँ तो लोगों का मेरे प्रति व्यवहार बदल चुका है। फाइनली जब वो जब वो रियलाइज़ करता है, घर आता है, सोचता है, चिंतन करता है, तो नेक्स्ट डे वो फिर मास्क लगा के जाता है, तो उसकी ज़िंदगी में वो खुशियाँ आ जाती हैं। कहीं ना कहीं ये भी सही है कि लोगों का जो व्यवहार है हमारे प्रति किस तरह से रहता है, तो ये हमारी उस पर सिचुएशन पर डिपेंड करता है। तो हमें मैं सभी दर्शकों से यही कहना चाहूँगा कि जो मास्क फिल्म है इसे आप ज़रूर देखिए, क्योंकि ये फिल्म तीस तारीख को फ्रेंड्स प्रोडक्शन कोटा के यूट्यूब चैनल पे आने वाली है और इसे हम ग्यारह बजे रिलीज़ करेंगे। और इसमें कई मेरी सारी कई टीम है, उस टीम के बारे में मैं बताना चाहता हूँ। हमारे जो प्रोड्यूसर साहब हैं हमेशा तैयार रहते हैं अच्छी अच्छी फ़िल्मों के लिए, ये मुझे सपोर्ट करते हैं और एनी टाइम आप मैं कभी भी मैं इनसे बोलता हूँ कि फ़िल्म बनानी है तो उसके लिए तैयार रहते हैं। हम समाज को अच्छी फ़िल्में देना चाहते हैं। आज एक तरफ अश्लीलताएँ परोसी जा रही हैं तो हम चाहते हैं कि कहीं ना कहीं समाज को ऐसी फ़िल्में मिले जिनसे समाज सीखे, क्योंकि फ़िल्मों से सीख रहा है। अब छोटे छोटे बच्चे आज किस तरफ जा रहे हैं तो ये मैं देख रहा हूँ। समाज को एक अच्छे फ़िल्मों की ज़रूरत है, अच्छे मैसेज की ज़रूरत है, ताकि वो कहीं ना कहीं अगर कोई भी हमारी फ़िल्में से कुछ सीखता है तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी, हमारा अच्छा प्रयास होगा और ये कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत गर्व की बात भी होगी। गौरव जांगिड़ साहब ने बहुत ही कमाल का अभिनय किया है और इस फिल्म में, पूरी फिल्म में इन्होंने अपने अभिनय से बांध के रखा है। ग्यारह मिनट की ये फिल्म है और मेरी जो टीम है जिसमें कि महेंद्र जी सुमन साहब हैं, डीओपी हमारे हैं, प्रशांत भाई, प्रशांत वैष्णव है, ऋषभ राज गुजरिया है और इसके अलावा हमारे एडिटर रिहान आरजेड हैं और स्टील भी गुजरिया ने की है, निखिल भाई ने, और रुपेश जी शर्मा है, उन्होंने भी सपोर्ट किया है। और प्रोड्यूसर में हमारे भंवर रावल साहब हैं और हमारी टीम में जो सपोर्टिंग कैरेक्टर है हमारे एम के सर है, जिनका हम दिल दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे कि उन्होंने गेस्ट अपीयरेंस में रोल किया है। हमारे तन्मय कपूर साहब है जिन्होंने हमें सपोर्ट किया है और स्टिल जो कि हमारे पोस्टर डिजाइनर में हमारे जेम्स धाकड़ हैं और अखिलेश नामा है, इन्होंने भी पोस्टर डिजाइन किया है। और हमारे राजन जी हैं जिन्होंने एक गेस्ट रोल किया है इसमें सपोर्टिंग गेस्ट अपीयरेंस में। सिद्धार्थ भाई हैं, विजय लक्ष्मी जी हैं और चित्रेश भाई हैं। बहुत सारे कैरेक्टर हैं जिन्होंने हमारी पूरी टीम में सपोर्ट किया है। तो हम सभी को दिल से धन्यवाद देना चाहते हैं, वो हमें इस तरह से प्यार देते हैं। और दर्शकों से मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा, प्लीज़ तीस जुलाई को ये फिल्म आने वाली है ग्यारह बजे फ्रेंड्स प्रोडक्शन कोटा के यूट्यूब चैनल पर, और इस चैनल पर एक से बढ़कर एक फिल्में आती रहेंगी, बहुत अच्छी अच्छी फिल्में आती रहेंगी। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और और हाँ, ये भी मैं कहना चाहूँगा कि वी आर स्टोरी ब्लॉग को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत अच्छी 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 न्यूज़ आपके लिए लेकर आ रहे हैं। बहुत मेहनत करते हैं हमारे विष्णु जी और बहुत अच्छे एक नए चैनल के रूप में आप आपके सामने आए हैं। तो बहुत इनके चैनल को वी आर स्टोरी ब्लॉग को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, इनकी वीडियोस को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, यही मैं कहना चाहता हूँ।
तो लीजिए दोस्तों, सारी बातें जो सीक्रेट थी हमने आपके सामने रखी है और फ्रेंड्स प्रोडक्शन कोटा की तरफ से 30 जुलाई को सवेरे 11 बजे इस मूवी को रिलीज़ कर दिया जाएगा। आप सभी देखें, सभी सपोर्ट करें, लाइक शेयर करें इस मूवी को देखें और सब्सक्राइब करें इनके चैनल को। और इनका ये प्रयास रहता है हमेशा, जितनी भी मूवीज़ वगैरह होती है उससे बहुत अच्छा मैसेज देने का इनका प्रयास होता है। और कोविड के दौर में इन्होंने मास्क की वैल्यू बताकर ये बताया कि एक व्यक्ति को मास्क की वजह से सामाजिक बहिष्कार का भी सामना करना पड़ सकता है। तो इस तरीके से मैसेजिंग मूवी के माध्यम से ये अलग अलग तरह के कंटेंट मूवीज़ वगैरह बनाते हैं। तो आप सभी का अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब जानना चाहते हैं कि ऑडियंस का इस बारे में क्या कहना है।
जी।
Mask movie जिसके बारे में बताता हूँ कि लीड है जिसमें गौरव भैया जी और फिल्म की है कौशल राज जी ने और फ्रेंड्स प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल जिस पे ये रिलीज होगी। काफ़ी अच्छी मूवी है और मास्क के बारे बताया गया है। अगर आप थोड़ी सी भी इसको नहीं लगाते हो तो इसके क्या जिससे आपको बीमारी हो सकती है। तो इसे लगाने के बारे बताया गया है और इसकी वैल्यू बताई गई है और आप भी ज़रूर देखना, बहुत अच्छी मूवी है।
और मैं यही बोलना चाहूँगा कि आप सभी लोग मास्क का यूज़ करें, क्योंकि एक मास्क हमारी लाइफ में बहुत कंपलसरी है। इस पेंडेमिक दौर में जो हालात हो रहे हैं, हम लापरवाही करेंगे तो बहुत अच्छा कंडीशन मतलब बेटर हो सकती है, लेकिन पब्लिक लापरवाही इतना करती है कि मास्क को इग्नोर करती है। मैं यही करना चाहूँगा कि आप थर्टी जुलाई को हमारी यूट्यूब पर मूवी देखें और सबसे यही बोलना चाहूँगा आपके चैनल को लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें।
इस मूवी से आपको एक ऐसा मैसेज मिलेगा कि मास्क लगाना इतना ज़रूरी है कि बिना मास्क के कभी ना घूमें, क्योंकि एक इंसान बोलते हैं ना कि मास्क लगाओ तो लोग इग्नोर कर देते हैं। तो इस मैसेज से हमें, इस मूवी से ये मैसेज देंगे कि मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है लोगों को। तो हमारे साथ तीस जुलाई को ये मूवी रिलीज़ हो रही है यूट्यूब चैनल पे, तो आप ज़रूर देखें इसको।
इसमें मेरे को भी छोटा सा रोल करने का मौका मिला। हमारे सर कौशल सर ने दिया। और कोटा के लिए बहुत अच्छी मूवी है ये। तो आगे से आगे देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
सबसे पहले तो many many congratulation my dear brother Kaushal Raj Kishore and Gaurav Jangid and all entire team of Mask. बहुत अच्छी फिल्म लगी है देख के मुझे, बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा कि समाज में बहुत अच्छा मैसेज आएगा। हमेशा आप देखते आते हैं कि <laughs> कौशल जी मैसेजेबल फिल्म बनाते हैं कि मतलब कोशिश करते हैं कि समाज में अच्छा मैसेज दें फिल्म के माध्यम से, ऐसे भी ये करके फिल्म बनाते हैं। बहुत ऑडियंस को अप्रिशिएट करना चाहिए। और मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं अगर इस फिल्म को देख के दस भी लोगों में अगर प्रेरणा आती है मास्क लगाने की, तो इन लोगों का ये प्रयास बहुत सफल होगा। और पूरी टीम को मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई। आप तीस तारीख को यह फिल्म देखें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिव्यू दें अपने। Thank you.